वेलकम बैक स्टूडेंट्स. तो यहाँ पर आज आप लोगों को साधारण ब्याज में पढ़ाने जा रहा हूँ, यानी कि simple interest. और simple interest means simple calculation. तो स्टूडेंट, साधारण ब्याज जो होती है उसकी गणना बहुत ही सिंपल होती है और इसी जो लॉजिक आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इसी लॉजिक के आधार पर आपके जो top most questions होते हैं, जो कंपटीशन में ज़्यादातर पूछे जाते हैं, वो भी आपके इसी लॉजिक से सॉल्यूशन होंगे। लेकिन आज जो स्टूडेंट्स मैं आप लोग को यहाँ पर साधारण ब्याज बताने जा रहा हूँ, ना कोई फॉर्मूला और ना ही कोई ट्रिक का इस्तेमाल मैं करने जा रहा हूँ, सिर्फ लॉजिक पे यहाँ पर काम होगी। कोई भी फॉर्मूला नहीं आपको बताऊँगा और मैं आपको समझा दूंगा कि किस प्रकार से हम लोग साधारण ब्याज की गणना करेंगे, जिससे कि आपके बड़े से बड़े हिसाब भी काफ़ी आसानी से बन जाएंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं साधारण ब्याज का। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं आपका जो आज का हमारा टॉपिक है साधारण ब्याज। और साधारण ब्याज के कुछ जो मेन टर्म्स होते हैं स्टूडेंट, सबसे पहले हम लोग इस मेन टर्म्स को जान लेते हैं। जैसे कि इसमें मेन टर्म्स आपके हो जाते हैं, सबसे पहला इसका मेन टर्म्स है फ्रेंड्स मूलधन। मूलधन जिसे कि हम लोग प्रिंसिपल अमाउंट बोलते हैं, जिसे हम लोग पी से डिनोट करते हैं। इसके बाद आपके इसकी दूसरी जो मेन फैक्ट होती है वो होती है दर, यानी कि हम लोग अंग्रेजी में इसे रेट कहते हैं, तो आर से डिनोट करेंगे। तीसरा फैक्टर होता है टाइम का, यानी समय, तो हम लोग इसे टी से डिनोट करेंगे। और इसके बाद आपका होता है मिश्र धन। मिश्र धन आप लोग समझते होंगे स्टूडेंट, मिश्र धन एग्रीगेट, जो कि आपके मिश्र धन का मतलब होता है स्टूडेंट्स आपके ए बराबर जो होता है पी प्लस, यानी पी मतलब मूलधन और प्लस simple interest. आप लोग जानते होंगे जो simple interest होता है उसे हम लोग शॉर्ट में एस आई लिखते हैं, और आज हम लोग यहाँ पर simple interest यानी एस आई को ही पढ़ रहे हैं। तो एग्रीगेट मतलब होता है जो ब्याज और आपके जो मूलधन दोनों जोड़कर जो आपको कुल धन होते हैं उसे हम लोग नाम देते हैं मिश्र धन। तो जैसा कि नाम से ही क्लियर है, मिश्र धन यानी कि उसमें मिला हुआ धन होता है। अब आइए हम लोग इस पर थोड़ा सा इसके हम लोग जो है पैटर्न पर चर्चा करते हैं। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर क्या होती है, साधारण ब्याज हम लोग जब भी इस्तेमाल करते हैं तो एक तरह की ये फिक्स ब्याज होती है। फिक्स ब्याज कहने का मतलब ये होता है स्टूडेंट्स कि अगर आप किसी व्यक्ति से मानकर चलो आपने एक हज़ार रुपये उधार लिए, ठीक है, किसी व्यक्ति से आपने एक हज़ार रुपये उधार लिए और किसी भी रेट से मानकर चलो इसका ब्याज आपके पचास रुपये हर मंथ आपको इससे देना है, यानी ये जो ब्याज है आपके मासिक है।
ठीक है, हर मंथ आप इसे पचास रुपये ब्याज दे रहे हो। तो यहाँ पर क्या है कि अगर आप दो महीने का ब्याज दोगे तो आपको दो माह में कितने ब्याज देने होंगे, दो माह में आपको सौ रुपये ब्याज देने होंगे। अगर यही तीन महीने हो जाएंगे तो आपको डेढ़ सौ रुपये देने पड़ जाएंगे। क्या इसमें कोई परिवर्तन होगा स्टूडेंट्स? तो आप बोलोगे नहीं, इसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है। अगर पचास रुपये ब्याज है, अगर एक साल के मैंने बारह महीने ब्याज नहीं दिए तो मैं बारहवें महीने पे आपको टोटली कितने ब्याज दे दूंगा, बारह पंचे साठ, छः सौ रुपये ब्याज दे दूंगा एक साल में। तो इसी प्रकार से इसके परसेंट की भी गणना होती है। तो अगर हम बात करें एक हज़ार रुपये का, अगर हम पचास रुपये की बात करें तो कितने परसेंट हो गए, ब्याज की दर क्या हो गई, पाँच परसेंट हो गई। सीधी सी बात है, यहाँ जो ब्याज की दर हो गई, अगर हम एक हज़ार रुपये का अगर हम पाँच परसेंट रेट पर उधार लिए हैं एक हज़ार रुपये, तो ये रेट अगर पाँच परसेंट है तो जब हम इसको दो साल रखेंगे तो दो साल में हमें कितना देना होगा, दस परसेंट देना होगा। अगर पाँच परसेंट पचास होती है तो दस परसेंट हज़ार रुपये के एक सौ होंगे। इसी प्रकार से तीन साल तीन महीने में आपके पंद्रह परसेंट। तो इस प्रकार से स्टूडेंट्स क्या होती है कि आपके जो रेट होती है वो आपके जितने भी आपके टर्म्स पे देने होते हैं, हम लोग टर्म से मल्टीप्लाई करेंगे। अब इसकी देखिए एक नई चीज़ अब यहाँ देखिए बिल्कुल, तो यहाँ पर क्या होता है, मानकर चलो आपने किसी से लिए पाँच हज़ार, पाँच हज़ार रुपये का आपने तीन वर्ष में छः प्रतिशत दर पर ब्याज ज्ञात करना है। पाँच हज़ार का तीन वर्ष में छः प्रतिशत दर पर अगर ब्याज करना, अगर हमें ज्ञात करना है तो यहाँ पर हम लोग कोई फॉर्मूला इस्तेमाल अगर नहीं करेंगे तो सीधा हम लोग को ये देखना है कि हमारा जो दर है वो आपके वार्षिक दर कितने हैं, छः परसेंट है। और अगर हमने तीन वर्ष के लिया है, तीन वर्ष के लिए, तो हम लोग यहाँ पर टोटली रेट कितना देंगे, अठारह परसेंट हम लोग को देना है। तो सीधा हम क्या करेंगे, यहाँ पर बिना किसी फॉर्मूला के डायरेक्ट हम लोग पाँच हज़ार का जो अठारह प्रतिशत होता है वो हम यहाँ पर कैलकुलेट कर लेंगे। तो अठारह पंचे आपके हो गए नब्बे, यानी कि नौ सौ रुपये हमें आपके तीन साल में छः परसेंट के हिसाब से ब्याज देने होंगे। तो उम्मीद है कि ये बात आप लोग को समझ में आई होगी स्टूडेंट्स। तो यहाँ पर क्या है कि जितने भी आपके रेट परसेंट है उसे आपको टाइम से मल्टीप्लाई कर देना, यानी टोटली आपको उतने परसेंट देने हैं। अगर मानकर चलो स्टूडेंट्स अगर देखा जाए तो किस धन का पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से आठ वर्ष में मिश्र धन उन्नीस सौ साठ रुपया हो जाएगा। अगर मानकर चलो इस तरह के प्रॉब्लम है तो आपको यहाँ पर मिश्र धन जो है वो पी आपको मालूम है ही नहीं, आपको यहाँ पर पी निकालना है। तो जब भी ऐसा सवाल होगा स्टूडेंट, तो आठ वर्ष में पाँच प्रतिशत दर से आप खुद सोचिए कि आप जो है कितने परसेंट यहाँ पर आप ब्याज दोगे। तो आठ गुना पाँच परसेंट यानी कि आप टोटली ब्याज जो दोगे वो आप चालीस परसेंट दोगे, और चालीस परसेंट आपके ब्याज हो गए तो जब उसे धन लौटाओगे तो टोटली कितने परसेंट लौटाओगे, एक सौ चालीस परसेंट लौटाओगे। तो जब एक सौ चालीस परसेंट आपके कितने हो गए, एक हज़ार नौ सौ साठ रुपये हो गए, तो एक सौ चालीस परसेंट की वैल्यू आपके एक हज़ार नौ सौ साठ हो गए। तो यहाँ से अगर हम इसे कटा लें तो ये आपके चौदह से चौदह बार में कट जाएंगे, तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी हो गई, एक परसेंट की वैल्यू चौदह हो गई। तो यानी कि जो आपके धन हो जाएंगे यानी रुपया जो है वो आपके चौदह सौ रुपये हो जाएंगे। यानी कि अगर मूलधन हमें निकालना है, कोई धन पाँच परसेंट दर से आठ वर्ष में उन्नीस सौ साठ हो गया, तो वहाँ पर हम पाँच परसेंट की दर से आठ वर्ष पैसे को रखे हैं, तो आठ वर्ष में आठ पंचे कितने परसेंट हो गए, चालीस परसेंट हो गए। तो चालीस परसेंट आपके ब्याज और हंड्रेड परसेंट जो मूलधन है वो मिला करके टोटली कितने हो गए, टोटली एक सौ चालीस परसेंट हो गए। तो एक सौ चालीस परसेंट का यानी मिश्रधन जो हो गया वो एक सौ चालीस परसेंट कितने के बराबर हो गया, एक हज़ार नौ सौ साठ के बराबर हो गया। तो उम्मीद है कि इसे आप लोगों ने समझा होगा। यानी कि जब भी आपको धन लौटाना यानी एग्रीगेट जब भी आप लौटाओगे तो उस एग्रीगेट में हंड्रेड परसेंट आपके पी हो गए और आपके जितने भी वहाँ पर रेट होंगे, अगर मान के चलो पाँच परसेंट की हमने दर से आठ साल हमने धन को रखा तो आठ पंचे यानी चालीस परसेंट हमने उस धन का ब्याज दिया, तो ये आपके जो है आर जो हो जाएंगे वो आपके यहाँ पर चालीस परसेंट हो जाएंगे। यानी कि जब हम ए लौटा रहे हैं तो एक सौ परसेंट उसका अपना धन और चालीस परसेंट ब्याज समेत हम लोग उसे एक सौ चालीस परसेंट लौटाएंगे। तो उम्मीद है कि ये बात आप लोगों को यहाँ पर समझ में आ गई होगी। आइए हम एक और एग्जाम्पल इसे समझते हैं। अगर मान कर चलो किसी आप लोगों के कोई धन है, अगर मानकर चलो वह धन आठ प्रतिशत दर पर, आठ प्रतिशत दर पर अगर चार वर्षों में दो हज़ार छः सौ चालीस हो जाएगा, तो यहाँ पर अगर आपसे धन की बात कही जाए तो आप यहाँ क्या देख रहे हैं, आठ परसेंट दर पर चार वर्षों में दो हज़ार छः सौ चालीस हो जाता है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो आठ चौके कितने परसेंट हमें ब्याज देने पड़ रहे हैं, थर्टी टू परसेंट ब्याज देने पड़ रहे हैं। तो हम जो उसे टोटल धन लौटाएंगे वो कितने परसेंट लौटाएंगे, एक सौ बत्तीस परसेंट लौटाएंगे। तो ये जो एक सौ बत्तीस परसेंट है वो एक सौ बत्तीस परसेंट कितने के बराबर हो गया, दो हज़ार छः सौ चालीस के बराबर हो गया। क्योंकि वहाँ पर हम लोग जो मिश्रधन हो जाता है वो कितना हो जाता है आपके दो हज़ार छः सौ चालीस हो गए। तो एक सौ बत्तीस परसेंट अगर दो सौ चालीस है तो एक परसेंट कितने बराबर हो गए, बीस के बराबर हो गए। तो यहाँ पर अगर धन की बात की जाए तो आपके दो हज़ार रुपये वहाँ पर धन हो जाएंगे। तो कितनी आसान तरीके से बिना किसी फॉर्मूला के, और अगर इसी चीज़ को आप फॉर्मूला के मदद से करने जाओगे तो स्टूडेंट आपको बहुत ज़्यादा कठिनाई भी होगी और कैलकुलेशन थोड़ी सी हार्ड हो जाएगी। तो उम्मीद है कि इस चीज़ को आप लोगों ने अच्छे से समझ पाया होगा। यानी कि स्टूडेंट्स हम लोग जो भी रेट देते हैं, अगर हम पाँच परसेंट या चार परसेंट जो भी रेट होता है, अगर हम इसे दो साल रखेंगे तो दो पंचे दस परसेंट, तो हमें यहाँ पर टोटली लौटाना कितना होगा, अगर एक ही बात होगी तो एक सौ दस परसेंट हो जाएंगे। यहीं पर अगर तीन साल हम रखें तो तीन साल में ये धन हमारा पंद्रह परसेंट हो जाएगा। तो एग्रीगेट की बात करेंगे तो हमारा एक सौ पंद्रह परसेंट एग्रीगेट हो जाएगा। इसी प्रकार चार साल में बीस परसेंट, तो एग्रीगेट एक सौ बीस परसेंट हो जाएगा। स्टूडेंट ये इस साधारण ब्याज की मेन थीम है। अगर आप इस चीज़ को समझ जाते हो आप सारे प्रॉब्लम्स को चुटकी में हल करना सीख जाओगे। तो आइए अब कुछ इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ पर देखते हैं जो कि खास करके आपके कंपटीशन में ज़्यादातर पूछे जाते हैं। मैं हर प्रकार के टाइप्स को यहाँ पर आज एक ही क्लास में आप लोगों को दिखला देता हूँ। तो स्टूडेंट देखिए, अब यहाँ पर आपके पास एक सवाल है कि मोहन ने सोहन को दो वर्षों के लिए छः सौ रुपये उधार दिए और राम को चार वर्षों के लिए डेढ़ सौ रुपये उधार दिए। दोनों से कुल मिलाकर नब्बे रुपये की ब्याज प्राप्त हुई। यदि ब्याज की गणना साधारण ब्याज की दर से की गई हो तो ब्याज की दर बताएं। तो यहाँ पर स्टूडेंट आपको दर ही मालूम नहीं है, तो जब भी ऐसा कंडीशन हो, अगर आपको दर मालूम नहीं हो, जैसे कि अगर हमें दर मालूम होता, अगर दर पाँच परसेंट मानकर चलो है, आठ वर्ष के लिए लिए तो आठ पंचे हम लोग यहाँ चालीस परसेंट कर देते थे। लेकिन अगर आपको दर ही मालूम नहीं होगी तो यहाँ पर स्टूडेंट क्या करना है, हम लोगों को पैसे को ही मल्टीप्लाई कर देंगे। मानकर चलो कि स्टूडेंट यहाँ पर अगर बात की जाए तो छः सौ रुपये दो वर्षों के लिए दिया गया। तो अगर हम मानकर चलो इसे एक ही वर्ष के लिए मान लेंगे तो हम लोगों का यहाँ पर जो पैसा हो जाएगा वो छः सौ दूनी एक ही साल में बारह सौ रुपये हो जाएगा। मानकर चलो उस व्यक्ति ने छः सौ रुपये दो वर्ष के लिए नहीं लेकर बारह सौ रुपये एक ही वर्ष का ले लिया, तो वहाँ भी ये बात एक ही हो गई। और अगर चार वर्षों के लिए हमने डेढ़ सौ रुपये दिया तो ये आपके डेढ़ सौ चौके कितने हो गए, छः सौ रुपये हो गए। यानी कि जो भी ब्याज हमने ली वो टोटल हमने अठारह सौ रुपये की ब्याज ली। आप बात को समझ रहे होंगे स्टूडेंट कि यहाँ पर अगर हमने छः सौ रुपये का एक साल में ब्याज लिया, फिर हमने छः साल का दूसरे साल में ब्याज लिया, अगर एक ही साल पे गणना करेंगे तो हम डायरेक्टली देख रहे हैं कि हम बारह सौ का ब्याज ले रहे हैं। उसी प्रकार डेढ़ सौ का ब्याज एक साल लेंगे, दूसरे साल लेंगे, तो यानी कि हम लोग डेढ़ सौ चार साल में छः सौ रुपये का ब्याज लिया, तो टोटल जो भी ब्याज हमने लिया वो अठारह सौ रुपये का लिया। तो अठारह सौ रुपये का ब्याज हमने कितने रुपए लिया, नब्बे रुपये लिया। तो आपको यहाँ ये देखना है कि जो नब्बे रुपये है वो टोटली आपके अठारह सौ का कितने परसेंट हो जाता है, नौ कम नौ, नौ दूनी अठारह, तो एक बट्टे बीस यानी कि पाँच प्रतिशत। तो स्टूडेंट्स ये जो है नब्बे रुपये जो प्राप्त हुआ ये पाँच परसेंट के हिसाब से अठारह सौ रुपये का ब्याज हुआ, तो यानी कि आपका दर कितना है, आपका दर है पाँच परसेंट। तो उम्मीद है कि स्टूडेंट्स आप लोगों को ये बात समझ में आई होगी। तो है ना कितना इजी लॉजिक बताओ स्टूडेंट्स, यहाँ पर ना कोई फॉर्मूला मैंने इस्तेमाल किया, ना ही कोई ट्रिक बताई आप लोगों को, सीधा आपके सिंपल कैलकुलेशन से हमने इस प्रॉब्लम को बना डाला। तो स्टूडेंट्स उम्मीद है कि आप लोग इस चीज़ को समझ पाए होंगे। अगर इस बात को आप समझ रहे हैं तो आप बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड साधारण ब्याज के प्रॉब्लम्स को बहुत ही इजी तरीके से बना पाओगे। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर एक सवाल आप देख रहे हो कि किसी निश्चित धन पर चार प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से चार वर्षों में प्राप्त ब्याज उसी रकम को पाँच प्रतिशत की दर से तीन वर्ष में प्राप्त ब्याज से अस्सी रुपये अधिक है, तो धन ज्ञात करें। अब देखो स्टूडेंट्स कि ये हमारा लॉजिक कितना जब कितना ज़बरदस्त काम कर रहा है। तो यहाँ पर आप देख लो स्टूडेंट्स कि आपने देखा कि किसी धन पर चार प्रतिशत की दर से हमने यहाँ पर कितने साल रखा, चार प्रतिशत की दर से चार वर्ष में, तो वहाँ पर अगर चार प्रतिशत की दर से अगर चार साल रखेंगे तो हमें इस पहले धन पर यानी धन ए पर हमें ब्याज कितना परसेंट मिलेगा, चार गुना चार सोलह परसेंट मिलेगा।
और उसी रकम को कहीं हम अगर पाँच परसेंट पर तीन साल के लिए दिए हैं तो दूसरे बी कंडीशन में हमें पाँच तिया कितना परसेंट ब्याज आ रहा है, पंद्रह परसेंट ब्याज आ रहा है। तो फर्क कितना पड़ा, फर्क हमें एक परसेंट का पड़ा, यानी एक परसेंट जो है वो ब्याज हमें फर्क पड़ रहा है। तो उस एक परसेंट से कितने रुपए का फर्क आया, अस्सी रुपए का फर्क आया। यानी ये एक परसेंट आपके कितने के बराबर है, अस्सी रुपए के बराबर है। यानी कि जो धन होगा वो कितने हो जाएंगे, आठ हज़ार रुपये हो जाएंगे वो धन। तो है ना स्टूडेंट्स, बिल्कुल सुपर लॉजिक है ना। अगर आप लोग को समझ में आ रही हो, अच्छा लगे वीडियो तो एक थम्सअप कर देना और वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर करना। और जो लोग इस चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि एक से एक बेहतरीन चीज़ आपको इस चैनल पर मिलने वाली है। तो यहाँ पर ये आपका अपना चैनल है VIDYA VIHAR COMPETITION CLASSES। आइए देखते हैं एक और प्रॉब्लम्स को। तो अब स्टूडेंट्स जो अगला सवाल आपके बीच यहाँ पर आप देख रहे हैं, पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से कोई धन छः वर्षों में दो हज़ार छः सौ तेरह रुपये हो जाता है, उसी दर पर कितने वर्षों में यह धन तीन हज़ार पंद्रह रुपये हो जाएगा। तो यहाँ पर आइए स्टूडेंट, सबसे पहले हम लोग इस सवाल को बनाने के लिए, तो यहाँ पर आपने देखा कि पाँच परसेंट की दर से छः वर्ष में, तो छः वर्ष में यहाँ पर दो हज़ार छः सौ तेरह हुआ, यानी कि आपके जो ब्याज है वो छः गुना पाँच कितने परसेंट वहाँ पर आपको ब्याज मिल रहा है, छः पंचे आपको ब्याज मिल रहा है तीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत ब्याज मिल रहा है। और ये धन आपका कितना हो गया, दो हज़ार छः सौ तेरह रुपये हो गया। इसका मतलब है कि धन जो आपका एक सौ तीस परसेंट है वो एक सौ तीस परसेंट आपका कितना हो रहा है, दो हज़ार छः सौ तेरह रुपये हो रहा है। यानी कि अगर हम इसे तेरह से कटा दें तो तेरह ढाई और ये आपके तेरह दूनी छब्बीस, तेरह कम तेरह, यानी दस परसेंट आपके दो सौ एक है। यानी अगर धन की बात करें तो वह धन आपके दस गुना यानी दो हज़ार दस रुपये वो धन हो जाएगा। तो उसी दर पर कितने वर्षों में ये तीन हज़ार पंद्रह रुपये हो जाएगा। तो अगर स्टूडेंट्स यहाँ पर हम देख रहे हैं कि आपके जो धन तो आपके दो हज़ार दस रुपये हैं, सॉरी ये आपका हाँ धन आपके दो हज़ार दस रुपये हैं, और ये अगर तीन हज़ार पंद्रह रुपये होता है तो इस कंडीशन में आपका जो एस आई है वो एस आई आपके कितना निकल जाएगा, 3015 से अगर हम लोग यहाँ पर 2010 को माइनस कर लें तो आपके 1005 रुपये आपके यहाँ पर ब्याज हो जाते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे 1005 रुपये, तो ये जो 2010 का कितना परसेंट हो गया फ्रेंड, आधा है, यानी कि 50% हो गया। तो आपके ब्याज की जो दर है वो 5% है। तो 5% ब्याज की दर के हिसाब से 50% होने में कितने साल लगे होंगे, पाँच दाई पचास, यानी कि 10 वर्ष हो जाएंगे आंसर। समझ में आया होगा स्टूडेंट्स आप लोगों को अच्छे तरीके से। यानी कि जो मेरा धन है वो 2010 है और जो हम मेरा वो कितने वर्षों में 3015 हो जाएगा, यानी कि 1005 रुपये बढ़ेगा, यानी मेरे धन का ठीक आधा, यानी 50% धन बढ़ेगा। तो यहाँ दर तो 5% ही वार्षिक है, अगर एक साल में 5% बढ़ रहा है तो 10 साल में 50% बढ़ेगा, तो 10 साल में ये धन आपका 3015 रुपये हो जाएगा। तो अगला जो प्रश्न है यहाँ पर स्टूडेंट्स, किसी राशि का साधारण ब्याज मूलधन का 1/9 है और वर्षों की संख्या वार्षिक ब्याज की दर के बराबर है। यानी सीधी बात है कि अगर हम एक्स परसेंट ब्याज दे रहे हैं तो एक्स वर्ष समय भी दे रहे हैं, यानी दर और समय बराबर है, यानी कि जो आपको टोटल ब्याज जो देना होगा वो एक्स स्क्वायर देना होगा। तो ये जो एक्स स्क्वायर है यहाँ पर वो आपका ब्याज कितना है, यहाँ पर मूलधन का 1/9। तो जब भी आपके यहाँ मूलधन 1/9 होगा तो यानी कि हम लोग इसे 100 का 1/9 मान लेंगे, यानी 1/9%, तो एक सौ बट्टे आपके 9 हो जाएंगे। तो x की जो वैल्यू हो जाएगी वो आपके दस बट्टा यानी कि दस बट्टा तीन परसेंट, यानी कि आपके हो गए तीन पूर्णांक एक बट्टे तीन प्रतिशत, यानी कि आप तीन पूर्णांक एक बट्टे तीन परसेंट या समय कह लो या तीन पूर्णांक एक बट्टे तीन परसेंट आप दर कह लो, तो बात यहाँ पर एक ही हो जाएगी। तो अगला जो सवाल है यहाँ पर स्टूडेंट कि कोई धन 20 वर्षों में तिगुना हो जाता है तो ब्याज की दर बताइए। तो यहाँ पर स्टूडेंट अगर देखा जाए तो 20 वर्षों में धन तिगुना हो जाता है। मान लो कि आपने यहाँ 100 रुपये रखा और वो धन आपके बढ़कर तिगुना यानी कि 300 रुपये हो गए। तो जब आपके 100 रुपये 300 रुपये हो गए तो यहाँ पर 300 ही आपके पूरे धन तो यहाँ ब्याज नहीं है, आपके इसमें 100 रुपये आपका अपना धन है। तो अगर हम यहाँ पर simple interest की बात करें तो simple interest आपके कितने हुए, सिर्फ 200 ही हुए।
यानी कि आपका धन 20 साल में तिगुना हो गया, यानी कि आपके जो धन है वो 200 रुपये धन बढ़ गए, 100 रुपये का 300 हो गया तो धन 200 बढ़ा। तो ये जो 200 बढ़ा तो इसको कितने साल लगा बढ़ने में, यानी 20 साल लगा। तो 20 आपके दो दहाई 20, इसका मतलब है कि जो रेट परसेंट है वो 10% का रेट परसेंट चल रहा है। उम्मीद है कि इसे आप लोगों ने समझ लिया होगा अच्छे से। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि अगर ब्याज दर 10% के बदले 15% हो तो दो वर्षों में किसी धन का साधारण ब्याज का अंतर 25 रुपया होता है। तो यहाँ पर अगर आप देखें स्टूडेंट तो 10% के बदले अगर हम 15% करेंगे तो एक साल में हमें कितना परसेंट का बेनिफिट होगा, 5% का। यहाँ बात कितने साल की हो रही है, दो साल की। तो दो वर्ष में जो यहाँ पर बेनिफिट हो जाएगा वो दो पंचे कितने साल परसेंट का अंतर आएगा, 10% का अंतर आएगा, 10% का बेनिफिट होगा। और यही 10% जो है ये साधारण ब्याज का अंतर कितना परसेंट हो रहा है, 25 हो रहा है। तो अगर आपके 10% 25 रुपये के बराबर हैं तो यहाँ पर आपके जो 100% होंगे वो आपके 10 गुना ज़्यादा, यानी मूलधन आपके 250 रुपये हो जाएंगे। यानी 250 का 10% का दो साल में और 15% का दो साल में अंतर 25 रुपये हो जाएगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर आपने देखा कि अगला जो सवाल है आपके लिए, कितने समय में किसी धन में 5% वार्षिक दर से 40% की वृद्धि हो जाएगी। तो सीधी सी बात है कि 40% बढ़ बढ़ जाएगी और एक साल में कितना बढ़ रहा है, एक साल में 5% बढ़ रहा है। तो 40% 5% के हिसाब से बढ़ने में कितना समय लग जाएगा, 8 वर्ष लग जाएगा यहाँ पर। आई बात समझ में? तो ये है साधारण ब्याज की साधारण गणना, no formula no trick only logic. तो यहाँ पर आइए अब देखते हैं कि कोई धन एक निश्चित दर पर 3 वर्ष के लिए साधारण ब्याज की दर 1% कम होती तो दो सौ उनसठ पॉइंट बीस रुपया कम ब्याज देना पड़ता, मूलधन कितना है। तो यहाँ पर स्टूडेंट एक चीज़ देखिए कि अगर साधारण ब्याज 1% कम होती तो यानी कि 1% कम होती तो 3 साल में टोटली कितना कम होता, 3 साल में आपको टोटली 3% की कमी होती, आपको ब्याज देने में 3% की कमी होती। तो ये 3% से आपको कितने का बेनिफिट हो रहा है, कितना कम देना पड़ा, 3% के ही कारण आपको दो सौ उनसठ रुपये बीस पैसे कम देने पड़ गए। तो 1% की वैल्यू क्या हो जाएगी, तीन अट्ठे चौबीस, तीन छः के अठारह, तीन चौके बारह, छियासी पॉइंट चालीस। तो अगर हम इसे हंड्रेड से गुना कर दे तो दो अंक के बाद पॉइंट चले जाएंगे, यानी आठ हज़ार छः सौ चालीस रुपये यहाँ पर आपके हो गए मूलधन। मूलधन निकालना था तो मूलधन आपके आठ हज़ार छः सौ चालीस रुपये हो गए। आई बात समझ में? बिल्कुल समझ रहे होंगे आप लोग। यहाँ पर जो बात है, जिस चीज़ को समझना है उस चीज़ को आप लोग ध्यान दीजिए कि अगर आपके एक परसेंट की दर कम होती तो तीन साल में तीन परसेंट हमें कम ब्याज देना पड़ता, तो उसी तीन परसेंट का यहाँ पर दो सौ उनसठ पॉइंट बीस रुपये हुआ ना। तो अगर तीन परसेंट इतना है तो किसका तीन परसेंट इतना हुआ, तो आठ हज़ार छः सौ चालीस वही आपका धन है। देखते हैं अगले क्वेश्चन को यहाँ पर। तो यहाँ पर अब अगला क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, आप देख रहे हैं कि एक हज़ार रुपये की राशि बीस प्रतिशत वार्षिक दर से चार वर्ष के लिए उधार दी जाए तो साधारण ब्याज क्या होगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि बीस प्रतिशत दर से चार वर्ष के लिए देना है तो कितना परसेंट आप ब्याज दोगे, बीस चौके अस्सी परसेंट ब्याज दोगे। तो अगर आप एक हज़ार रुपये का अस्सी परसेंट ब्याज दोगे तो कितना रुपये ब्याज दे दोगे, तो अस्सी दाई आठ सौ रुपये ब्याज दे दोगे। ऑप्शन नंबर डी हो गया बिल्कुल सही जवाब। यानी कि बीस परसेंट वार्षिक दर से चार वर्ष के लिए उधार दिए तो बीस चौके अस्सी परसेंट दिए, अस्सी परसेंट आठ सौ हो गए। तो है ना, बिल्कुल बिना किसी फॉर्मूला के ही सारे साधारण ब्याज का हिसाब यहाँ पर बनेगा। अगला सवाल यहाँ पर देख, तो स्टूडेंट यहाँ पर जो अगला सवाल हमारा है कि पच्चीस सौ रुपये का पाँच प्रतिशत वार्षिक दर दो सौ उन्नीस दिन का साधारण ब्याज और मिश्रधन कितना होगा। तो दो सौ उन्नीस दिन की बात की जा रही है, यहाँ तो साल नहीं है, लेकिन ये पता है कि आपके जो दर है वो पाँच प्रतिशत वार्षिक है। तो आइए हम लोग यहाँ पर सबसे पहले क्या करेंगे कि ये देखें कि दो सौ उन्नीस दिन ये वर्ष में क्या होते हैं। तो अगर हम देखेंगे ये आपके जो दो सौ उन्नीस दिन है वो आपके अगर वर्ष की बात की जाए तो आपके हो जाएंगे दो सौ उन्नीस बटा में तीन सौ पैंसठ, तो तिहत्तर तिया दो सौ उन्नीस और तिहत्तर पचे तीन सौ पैंसठ, यानी कि ये आपके तीन बट्टे पाँच वर्ष हो जाएंगे। अब सीधी सी बात है कि अगर पाँच प्रतिशत एक साल में देने हैं तो तीन बट्टे पाँच साल में कितने देने होंगे, तो पाँच गुना तीन बट्टे पाँच, तो पाँच पाँच कट गए, यानी कि हमें यहाँ पर तीन परसेंट देने होंगे। तो यहाँ पर अगर हमें तीन परसेंट देने होंगे तो टोटल धन कितना है, पच्चीस सौ है। तो हम लोग यहाँ पर जो पच्चीस सौ का तीन परसेंट दे देंगे तो तीन बट्टे एक सौ, यानी कि पच्चीस तिया पचहत्तर रुपये हमें यहाँ पर ब्याज देना होगा, यानी कि पच्चीस सौ पचहत्तर रुपये मिश्रधन लौटाना होगा। उम्मीद है कि आप लोग इस चीज़ को अच्छे से समझ गए होंगे।
तो यहाँ पर इस तरह से हम लोग किसी भी समय की गणना कर सकते हैं स्टूडेंट। तो बढ़ते हैं, एक और सवाल देखते हैं यहाँ पर। तो अब यहाँ पर जो अगला सवाल है स्टूडेंट्स, यहाँ पर देखिए कि कोई धनराशि पाँच वर्षों में आठ सौ रुपये हो जाती है और सात वर्षों में एक हज़ार रुपये हो जाती है, तो मूलधन ज्ञात करना है। तो ब्याज की और दर भी आपको यहाँ पर मूलधन ज्ञात कीजिए और ब्याज की दर बताइए, यानी पहले मूलधन हम लोग को ज्ञात करके ब्याज की दर बता देनी है। तो आइए स्टूडेंट इसे हम लोग सॉल्व करते हैं, देखते हैं यहाँ पर। तो यहाँ से क्या है स्टूडेंट्स कि आपके जो पाँच वर्षों में धन है वो आठ सौ रुपये हो जाती है, तो पाँच वर्ष में ये आठ सौ हो जाते हैं, और जब यहाँ पर सात वर्ष होती है तो ये धन एक हज़ार रुपये हो जाता है। यानी कि यहाँ पर अगर देखा जाए तो दो साल बढ़ने से ब्याज कितना बढ़ा, दो साल बढ़ने से आपके ब्याज दो सौ रुपये बढ़े। इसका मतलब है कि हर एक साल पे जो ब्याज है वो एक सौ रुपये, अगर दो साल में दो सौ रुपये बढ़ रहा है तो हर एक साल ये जो है आपके एक साल में एक सौ रुपये ब्याज बढ़ रहे हैं। इसका मतलब है कि पाँच साल में पाँच सौ रुपये ब्याज बढ़ा होगा। तो अगर पाँच साल में ब्याज की बात करें तो पाँच सौ रुपये हुई होगी। तो पाँच साल में अगर आपके धन आठ सौ हो गए और पाँच साल में ब्याज पाँच सौ है, तो इसका मतलब यह है कि हमारा जो मूलधन है वो तो तीन सौ रुपये ही हो गया, यानी कि आठ सौ में माइनस हो जाएगा हमारा पाँच सौ ब्याज। तो हमारा जो मूलधन है वो तो मूलधन तीन सौ रुपये ही है। तो तीन सौ रुपये मूलधन है। तो अगर हम यहाँ बात करें कि तीन सौ रुपये का ये जो पाँच साल में पाँच सौ रुपये एक साल की बात करें तो एक साल में ब्याज कितना बढ़ता है, एक सौ रुपये। तो एक सौ रुपये जो है वो तीन सौ का कितना परसेंट होगा, तो अगर हम लोग दर निकालना चाहेंगे तो आपके जो दर हो जाएंगे एक सौ रुपये तीन सौ का कितना परसेंट होगा, तो एक सौ बट्टे तीन सौ, और परसेंट में बदलने के लिए हम लोग इसे हंड्रेड से गुना कर लेते हैं, तो शून्य शून्य कटा देंगे तो यहाँ पर एक सौ बट्टे यानी कि जो दर है वो आपके एक सौ बट्टा में तीन प्रतिशत, ऑप्शन नंबर बी एक सौ बट्टे तीन प्रतिशत दर हो जाएगी। अब यहाँ पर जो अगला सवाल है स्टूडेंट्स वो आपके किस्त से रिलेटेड है। आप लोग बहुत बार किस्त के हिसाबों में सभी को परेशानी बहुत होती है, पर आज मैं आपको किस्त की एक ऐसी लॉजिक बताने जा रहा हूँ बिना किसी फॉर्मूला के, जो कि आप लोग को हर समय जीवन भर आपको काम आएगा। और ये बहुत ही सुपर लॉजिक है स्टूडेंट्स, बड़े ही ध्यान से इसे देखने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर आपने देखा कि आपको दो हज़ार पाँच सौ बीस रुपये आपको की राशि है, उसे तीन वार्षिक किस्त में दे करना है और पाँच प्रतिशत वार्षिक दर है। तो प्रत्येक वार्षिक किस्त की राशि क्या होगी? तो यहाँ पर सबसे पहले हमें ये ध्यान में रखना है कि कितने वर्ष में देना है, तीन वर्ष में देना है, और दर क्या होता है, पाँच परसेंट।
तो स्टूडेंट यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पे एक, दो और तीन साल, तीन साल में लौटाना है। तो यहाँ पर आपको इस तरह से लिख लेना। जब भी आप पहला किस्त दोगे तो वो स्टूडेंट आपको जो है दो साल का ब्याज, यानी पहले साल में दे रहे हो तो आगे दो साल आप जो है दो साल का आपको ब्याज देना पड़ेगा कि दो साल और आप पैसा रखने वाले हो। तो आपको पाँच परसेंट के हिसाब से यानी कि आपको एक सौ दस परसेंट जो है आपको यहाँ पर देना होगा पहले साल में किस्त। जब आप दूसरे साल में आते हो तो पाँच परसेंट के हिसाब से एक साल और आपको ब्याज देना एक साल का, तो वहाँ पर आपको सिर्फ एक सौ पाँच परसेंट ही देने होते हैं। लेकिन जब तीसरे साल में आप आओगे तो वहाँ पर आपको उस, उस साल में आपको कोई ब्याज नहीं लगता, यानी कि आपको एक सौ परसेंट ही वहाँ पर तीसरे साल में आपको देने होते हैं। इस प्रकार अगर हम टोटली जोड़ ले तो हमने तीन साल में कितना दिया, तो आप बोलोगे तीन सौ और पंद्रह, यानी कि हम लोगों ने यहाँ पर तीन सौ पंद्रह परसेंट यहाँ पर तीन साल में दिया। तो ये जो तीन सौ पंद्रह परसेंट है वो आपके कितने हो गए, यही तीन सौ पंद्रह परसेंट जो है आपके हो गए दो हज़ार पाँच सौ बीस रुपये। तो अगर हम इसे यहाँ से कटा ले तो यहाँ से आपकी देखते क्या आ जाएगा, तो पाँच छः के तीस, पाँच तिया पंद्रह और पाँच पच्चीस पच्चीस, पाँच सौ चार। अब अगर इसे नौ से कटा दे तो नौ सत्ते आपके हो गए तिरसठ और आपके नौ पच्चीस पैंतालीस, नौ छः के चौवन, सती अठी हो गए छप्पन, यानी जो एक परसेंट की वैल्यू है वो आपके आठ हो गई, यानी हंड्रेड परसेंट की जो वैल्यू है वो आपके आठ सौ हो जाएगी, यानी कि जो आपके वार्षिक किस्त होगी वो आपके आठ सौ रुपये की किस्त हो जाएगी। आंसर उम्मीद है कि आप लोग इसे अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। यानी कि जब भी आपको तीन साल की दी हुई होगी तो हमेशा एक साल उसमें माइनस करके चलना है, आपको दो साल का यानी तीसरे साल पे आपको दो ही साल के ब्याज देने हैं। अगर पाँच परसेंट है तो दस पर दस प्रतिशत, और अगर यहाँ पर चार साल में देनी होती तो आपको यहाँ पर जो तीन साल की आपको ब्याज देनी होती तो पहले आपको जो पहले साल पर ब्याज लगती वो आपको एक सौ पंद्रह परसेंट लगती। तो उम्मीद है कि इसे आप लोगों ने समझ लिया होगा। आइए यहाँ पर तो अब आज के क्लास में स्टूडेंट्स यहाँ पर आज के लिए इतना ही सवाल था, और हम बेहतर और भी कुछ सवाल जो इम्पोर्टेंट सवाल होंगे, जो पिछली परीक्षाओं में पूछे गए सवाल को लेकर भी एक क्लास देंगे। तो उम्मीद है कि आज के क्लास से आप लोगों को बहुत कुछ लाभ मिलेगा और बहुत बहुत अच्छे से समझ भी पाए होंगे। तो इसी के साथ आज के क्लास को यहाँ समाप्त करते हैं। और स्टूडेंट्स आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे एक थम्सअप कर देना और इस वीडियो को लाइक और शेयर करते रहें और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। जो नए लोग इस चैनल को देख रहे हैं ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, ताकि एक से एक बेहतर चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर मिलती रहेंगी। तो इसी के साथ आज का यहाँ पर क्लास समाप्त होता है। तब तक के लिए गुड बाय।
For more videos, subscribe Vidya Vihar Competition Classes on www.youtube.com.